सभी को नमस्कार, राम राम और बहुत सारा प्यार। फिलहाल तो मुझे इतनी भयंकर हंसी आ रही है जिसकी कोई हद नहीं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने अपने तीन घंटे जो है वो बिल्कुल खराब कर दिए। भाई adipurush, adipurush के बारे में क्या ही कहूँ। कल रात की क्लास के बाद मैं सोचा चलो adipurush देख के आते हैं और अपनी बेटी को भी दिखाती हूँ। अब मुझे अपनी बेटी के जो सवाल के जवाब है ना वो देने भारी हो रखे हैं, क्योंकि अगर कोई भी adipurush देखेगा ना तो वो पगला जाएगा। adipurush जो है उसके ऊपर बहुत ज्यादा बजट, यानी लगभग ये बोला गया है लगभग 600 से लेके 700 करोड़ का बजट जो है वो लगाया गया है। 10 सिर वाले रावण को देख के पता ही लगा रहा होगा किस तरह से 10 सिर के रावण वीएफएक्स से लगाए हैं इन्होंने। अरे movie नहीं बन रही थी तो 2 साल का टाइम ले लेते, क्यों जोकरों की तरह कार्टून बना दिया बिल्कुल पूरी movie का। जहां अगर हम लोग पुराने टाइम के ramayan के बारे में बात करते हैं, जो ramayan लिखी थी आपकी रामन ने, तो रामन सागर ने जो ramayan लिखी थी, अरे देख कैसे लगता था कि श्री राम जो है वो टीवी से बाहर आ गए। कोविड के टाइम पे भी ramayan जो है वो दोबारा चलाई गई थी, और जहां तक मुझे याद है कि हमारे जनरेशन में हम लोगों ने बचपन में देखी थी, हमने दोबारा देखी और बच्चों ने भी वो दोबारा देखी। और अब जो adipurush में देखने को मिला है वो तो भीम, भीम टू का कार्टून देखने को मिल रहा है। अजीब अजीब तरह की बातें और अजीब अजीब तरह की चीजें। ये कैरेक्टर थे, कम से कम उस movie में कैरेक्टर तो थे। स-, अब adipurush में 7 से लेके 8 कैरेक्टर है भाई, बाकी सारी वीएफएक्स से बना रखी है, आदमी की जगह कार्टून चला रखे हैं, जैसे सिर्फ 7 या 8 आदमी ने काम करने का पैसा लिया हो भाई। और अगर हम उससे आगे बात करें, <clears throat> सबसे बड़ी बात ये, रावण जो है वो अपने पुष्पक विमान पे सीता हरण करने आए थे, और यहाँ के जो रावण है दिख भी नहीं रहा होगा, बिल्कुल ऐसी ही अंधेरी movie दिखाई देगी। पुराने टाइम पे तो इतनी अच्छी क्वालिटी भी नहीं होती थी। ये चमगादड़ पे, बड़े से चमगादड़ पे सीता मैया को लेके गए हैं। और ये भाई जो ramayan थी इस पे पुष्पक विमान था। कंपैरिजन देख लो आप, दूसरा कंपैरिजन पूरी वीएफएक्स पे बनी है, ठीक है। और लक्ष्मण जी का तो कोई रोल ही नहीं दिखाया, जबकि सबसे ज्यादा त्याग तो लक्ष्मण जी ने किया था और अपनी माता को सबसे ज्यादा मानते थे। इनका तो बेचारे का कोई रोल ही नहीं है। संजीवनी बूटी पे रोल आया था इनका, और संजीवनी बूटी पे भी अरे भाई पहाड़ लेके आए। भाई हनुमान जी पहाड़ लेके क्यों आए थे? क्योंकि वो संजीवनी बूटी पहचान नहीं पा रहे थे। और यहाँ पे हनुमान जी पहाड़ लेके आते हैं कि आगे चल के जरूरत पड़ जाएगी तो इस्तेमाल कर लेंगे। अब इसमें क्या कहते हैं, वानर सेना की जगह गोरिल्ला दिखा रखे हैं वीएफएक्स से। मतलब यार मजाक, गोरिल्ला ही गोरिल्ला, ऐसा लग रहा है मतलब आप मान के चलिएगा कि ये दोबारा बड़े बुजुर्गों के लिए मौका था दोबारा बड़ी स्क्रीन पर ramayan देखने का और साथ में बच्चों के लिए कुछ सीखने का। ऐसा लग रहा है जैसे कार्टून दिखा रहे हैं हम, पूरी movie कार्टून बना रखी है। और लाफ्टर शो, एक भयंकर लाफ्टर शो। हनुमत जो है, हनुमान जी जो है ना, संकट मोचन है। मतलब ये देखो कि जो लोग उनकी पूजा करते हैं, जो लोग उनका व्रत रखते हैं, जो लोग उनको पूजते हैं, ना तो कभी गलत ख्याल आ सकते हैं, ना गाली दे सकते हैं और ना ही गलत चीजें कर सकते हैं। इतने मतलब शुद्धि तरीके से उनकी पूजा होती है और उन्हीं के मुंह से ऐसे शब्द निकलवा रहे हैं ये, तेल तेरे बाप का।
आग भी तेरे बाप की और जलेगी भी तेरे बाप की। ये क्या है भाई, हनुमान जी बोल रहे हैं। और इस movie ने हनुमान जी को पैर लगा रहे हैं भाई, लात मार, ऐसे हो सकता है क्या? अब अगले और भयंकर डायलॉग है, ठीक है। अब जब जब जो हनुमान जी है <laughs> वो वाटिका में चले गए, कहते हैं तेरे बाप, वो तेरी बुआ का बगीचा है क्या ये? इस तरह से मेरे एक सपोले ने तुम्हारे शेषनाग को लंबा कर दिया, अभी तो पूरा पिटारा पड़ा है। अगला है, आप अपने काल के लिए कालीन बिछा रहे हैं, ठीक है, जो हमारी बहनों को हाथ लगाएगा उनकी हम लंका लगा देंगे। क्या डायलॉग है। इस बंदे ने बोला कि मैं तो मजबूरी में लिखे थे, इसने डायलॉग लिखे हैं भाई, ठीक है। कपड़ा तेरे बाप का, तेरे तेरे बाप का, ये तो आपने सुन ही लिया भाई। इन्हें देख के ऐसा लगता था ये रावण है, रावण। एक इस रावण को देख लो, हैदर जैसी शकल बना रखी है, ठीक है। राम देखो, राम, रावण जो थे वो ब्राह्मण थे भाई, और ब्राह्मण जो है वो आज, ब्राह्मण जो है वो मांस नहीं खाते। और ये चमगादड़ अपने वो जो, जो मतलब एक तरह से जो उनका विमान था जो बना था, क्या कहते हैं ये, अपने विमान को वो खिला रहे थे मांस चमगादड़ को। ये तो पुष्पक विमान लेके गए थे, चमगादड़ बड़ा जैसे बड़ा चमगादड़, उसे इतने बड़े बड़े मांस के टुकड़े खिला रहे हैं, ठीक है। ये देखो भाई, मतलब ब्राह्मण से मांस खिलवा रहे हैं। राम का नाम और सीता मैया, सीता मैया भी बिल्कुल पूजनीय है, इनके वस्त्रों पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया गया, वस्त्र ऐसे दिखाए गए। अब अगर हम लोग बात करें कि भाई ये वाली ramayan अच्छी थी या पुरानी वाली ramayan अच्छी थी, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कौन सी वाली ramayan अच्छी थी। मैं भूल के भी अपने किसी बच्चे को या अपने किसी स्टूडेंट को रिकमेंड नहीं करूंगी कि adipurush देखे। बाकी किसी को मनोरंजन करना है तो तीन घंटे मनोरंजन कर सकते हैं, ठीक है। कोयले की लंका देख सकते हैं, लंका सोने की थी, बिल्कुल काली दिखा रखी है कोयले की लंका, आपको ऐसा लगेगा कि मेरी आंख जो है वो खराब हो गई है। तो भाई ramayan तो जो सबसे बेस्ट थी वो रामानंद सागर की थी, क्योंकि एक एक शब्द जो निकलते थे वो ऐसा लगता था कि भगवान के मुख से ही शब्द निकल रहे हैं। या तो ऐसा हो रहा है कोई बॉलीवुड की movie बना दी हीरोपंती टू। तो भाई मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार बताइए कितने लोग ये movie देख के आ चुके हैं, अपना पैसा वेस्ट कर चुके हैं और राम के नाम पे जो इन्होंने खिलवाड़ किया है वो बहुत गलत किया है। और कोई ऐसा भी है क्या जिनको movie अच्छी लगी है, क्योंकि भांति भांति के लोग हैं। बाकी मिलते हैं आप लोगों से जल्दी, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, love you all, जय हिंद जय भारत।